पटना की एक लड़की जिसकी शादी 2010 में हो गई थी, उसकी एक बेटी भी है। उसके बाद वो अपने पति से अलग होती है और हाल ही में Instagram पर वो एक लड़के से मिलती है जिसका नाम था मंटू कुमार। मंटू कुमार और उसके बीच दोस्ती हो गई और उसके बाद मंटू कुमार उस लड़की के घर पर आने जाने लगा। उसको पता था कि उस लड़की की शादी हो गई है, उसकी एक बेटी भी है और उसके बाद मंटू कुमार और उस लड़की के बीच प्रेम प्रसंग चलने लगा। प्रेम प्रसंग चलने लगा तो शारीरिक संबंध बनाए गए, शारीरिक संबंध बनाए गए। उसके बाद मंटू ने दो बार उस लड़की का अबॉर्शन करवा दिया। वो लड़की कहती है कि एक बार हम गए थे किसी महिला डॉक्टर के पास और सीधा मेरा अबॉर्शन करवा दिया गया, और दूसरी बार किसी पुरुष डॉक्टर के पास हमको मंटू ले जाता है, मेरा अबॉर्शन करवा देता है। और उसके बाद वो लड़की कहानी सुनाती है कि 2020 में ही 14 अप्रैल को वो लोग एक मंदिर में जाते हैं और मंटू उसकी मांग भर देता है। मांग भरने के बाद बिना पंडित जी के, बिना मंत्र के उसकी शादी हो जाती है। लेकिन अब जो हुआ है उससे वो लड़की पछता रही है और महिला थाने की चक्कर काट रही है। Instagram पर प्यार होना कितना दुखद है इस वीडियो में आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम prashant rai है। ये video SK Mandal group of institution द्वारा प्रायोजित है। ये जो इंस्टीट्यूशन है ये पैरामेडिकल में, फार्मेसी में और मैनेजमेंट का पाठ्यक्रम करवाता है और ये लोग एक एग्जाम करवा रहे हैं जिसमें आपको स्कॉलरशिप मिलेगा। आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं triple W dot S K M G I dot in पर जाकर। तेरह अगस्त इसकी आखिरी तारीख है और अगर आप ऑफलाइन करना चाहते हैं अपना अप्लाई तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करिए और वहां एड्रेस है वहां पर भी आप जा सकते हैं। बहरहाल लौटते हैं पटना के Instagram वाली लड़की की कहानी पर। Instagram से मंटू मिला, मंटू से उसको प्यार हुआ, प्यार के बाद शारीरिक संबंध बनाए गए। उसके बाद मंटू ने उसका दो बार अबॉर्शन करवा दिया। 2020 की बात है, मंटू उसको एक मंदिर में ले जाता है, उसके मांग में सिंदूर भर देता है और उसके बाद होता है असली खेल शुरू। धीरे धीरे मंटू का जो व्यवहार था वो बदलने लगा। लड़की बताती है कि मंटू उसको तंग करने लगा, उसको मारने पीटने लगा और जो उसका पहला पति था जो दारू पीकर उसको मारता था, जिसके चलते उस लड़की ने अपने पहले पति को छोड़ दिया था, उसी की तरह मंटू व्यवहार करने लगा। उसके बाद 22 जून आता है। 22 जून को मंटू कहता है कि हमको कटिहार जाना है। मंटू का जो पूरा परिवार है वो कटिहार में रहता था, उनके बड़े भाई, उसकी माँ, लेकिन असलियत में मंटू है रहने वाला बक्सर का। मंटू कटिहार जाने को कहता है और चला जाता है सिलीगुड़ी। अब लड़की परेशान हो जाती है, उसको लगता है कि वो झूठ बोलकर उससे कटिहार जाने के बजाय सिलीगुड़ी क्यों चला गया। लड़की कंप्लेन करती है कि तुम ऐसा क्यों करते हो। मंटू उसकी बात नहीं सुनता है और 22 जून को जब मंटू जाता है तो 29 तारीख को फिर वापस पटना आता है। पटना के पटना के एक हॉस्टल में वो कभी-कभी रहा करता था। लड़की जाती है वहां पर उसको खोजने के लिए 29 तारीख को, तो वो वहां नहीं मिलता है। लड़की अब इसको लेकर परेशान होती है कि आखिर 22 को भी गया झूठ बोलकर और 29 को पटना आया तो आखिर हमसे मिलने क्यों नहीं आया। और उसके बाद लड़की को शक होता है कि मंटू उसके साथ खेल कर रहा है। उसके बाद जब लड़की पता करने का प्रयास करती है कि मंटू ऐसा उसके साथ क्यों कर रहा है, तब मंटू उसको धमकी देता है मारने का, पीटने का, हॉस्टल के लड़कों से रेप करवा देने का, उसको प्रताड़ित करने का, और फिर लड़की सहम जाती है। लड़की जाती है कटिहार मंटू के माँ बाप से मिलने के लिए, लेकिन मंटू के माँ बाप लड़की से बात करने को तैयार नहीं होते हैं और उस लड़की का कोई भी सुनवाई नहीं होती है।
यहाँ पर यह बात याद रखिएगा कि 2010 में उस लड़की की एक शादी हो चुकी थी, उसके उस वक्त के पति प्राइवेट टीचर थे और उस पति से उसको एक बेटी भी है और ये सब बात उस लड़की के अनुसार मंटू को पता था, फिर भी मंटू उसके साथ रिश्ते में आया, शारीरिक संबंध बनाए, दोबारा अबॉर्शन करवाया और झूठ बोलने लगा। कटिहार का झूठ बोलकर वो चला गया सिलीगुड़ी और पटना आकर उस लड़की से नहीं मिलता है। लड़की जब मिलना चाहती है तो मंटू उसको डराता है, धमकाता है, ये कहता है कि तुमको मारेंगे पीटेंगे और फिर लड़की जाती है मंटू के माँ बाप के पास और मंटू के माँ बाप भी उससे बात नहीं करते हैं और हार हार कर लड़की पहुंचती है महिला थाना और महिला थाना में मंटू को कहा जाता है कि 3 अगस्त तारीख को बुलाया गया है थाने। अगर 3 अगस्त को मंटू महिला थाना में पेश नहीं होता है उसके बाद मंटू पर कार्रवाई की जाएगी। और लड़की के अनुसार मंटू अब उसको शारीरिक और मानसिक रूप से प्रताड़ित करने लगा था और ये Instagram का प्यार आखिर उस लड़की को कहां ले जा रहा था आप भी समझ लीजिए। बहरहाल सोशल मीडिया पर लोगों को खूब प्यार होता है, लोग चैटिंग करते हैं, बात होता है, फिर नंबर एक्सचेंज होता है, फिर कैफे में मिलने का सिलसिला शुरू होता है और उसके बाद क्या होता है ये पूरा जमाना को पता है। हम हर दिन ऐसी खबरों को देखते हैं और सुनते हैं और खबरें करते भी हैं कि ऐसे ऐसे कई केसेस आ गए जहां लड़के ने लड़की को फंसा लिया या लड़की ने लड़के को फंसा लिया। मतलब ये होता है कि सोशल मीडिया का जो प्यार आजकल उफान मार रहा है उस पर अगर आप कंट्रोल नहीं करेंगे तो आप बुरे फंसेंगे। ऊपर से शादीशुदा होने के बाद उस लड़की ने मंटू से बात किया और लड़की ने शादी लड़के ने भी उसको एक्सेप्ट कर लिया। एक्सेप्ट करने के दो साल के भीतर क्या खेल हो रहा है आप समझ लीजिए। मंदिर में शादी हुई थी जिसका कोई सबूत नहीं है, ना कोई पंडित जी थे, ना कोई मंत्र पढ़ा गया था, सिंदूर लगाकर शादी हो गई और उसके बाद अब मंटू ने उस लड़की को ठग लिया है। लड़की महिला थाने के चक्कर काट रही है और अंत में होगा क्या ये आपको ही पता है और हमें भी। बहरहाल ये खबर इसलिए भी जरूरी है ताकि आपको सनद रहे कि आपको ऐसा नहीं करना है, आपके घर वालों को, भाई को, बहन को रोकना है ऐसा करने से और सोशल मीडिया के प्यार पर भरोसा नहीं करना है। खबर समाप्त हुआ। आप Janta Junction देख रहे थे, बहुत बहुत धन्यवाद।